अग्याइब कर दोस्तों मैं में अध्याइब आज चाप्रों रहा एलिगेशन यानि मिस्रन तो बहुत निसमें क्यों बनते हैं मैं टाइब आइज गुस्ण करवाँगा तो देहिए पहला टाइब यहां से टाइब फ़स्ट शुरू होता है एक वरतन में नब्बे लिटर द दोहरा गया तीसरे प्रतिस्थापन के बाद दूद की बचिवी मांतर बताईए तो देखिए ऐसे कुस्तनाओ करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है तो तो नब्बे लिटर दूद है इसमें से अठाए लिटर दूद निकाल लिए गया हम यह देखें आठाए लिटर से और दूद के बचा कि बाद दूद का टैरांगी तो तल 5 से 1 लीटर दूद निकाल ले गया तो चार लीटर बचा है अब आए लिए रहने और कितनी बार दोघ़ा जाया दोवर और और है तो दोवर और दोओर कर देजिए पांच से चार बच गया फिर दोवारा पिर पांच से चार बच गया है हमने देखा पहले टोटल कितना था यह निए पांच का कियो एक सो पच्चेस अब बचा कितना 64 इसका मतलब यह हुआ कि पहले दूद्ध 125 रिटर था जिसमें से निकाल निकाल कर किवार 54 रिटर दूद बचा है को जितना भी कि 125 चॉश्ट बंतर कितना कितने का हुगा इक सटका इसका अधिक सब्सक्राइब एक सट लीटर हमने पानी मिला दिया गया है यह पानी सट लीटर हुए तो दूग कितना हुआ दो चॉश्ट लीटर ता है ऐसी तरह से दोश्ट वसक्राइए एक बैट तनमें 10 लीटर अमल है इस तो आपकी समझ माया है कि हम प्रेंस समय माया है कि एक बरतन में 10 लीटर अमल है इस में से दो लीटर अमल निकाल ले जाता है उतना ही पानी मिला दे जाता है मतलब जितना दूद निकाल जा रहा है उतना इसमें पानी मिला दे जाता है फिर दो लीटन अमल में निकाल लिया रहे जाता है और पानी मिला दिया जाता है बरतन में बचे अमल का मोल मातर से अनुपात क्या होगा कि इसे बंद कर देगी तोल तो तो भर्ख लीट रिम्ल है दसलीटर है इसमें से दो लीटर निकाल लए बारता है हम ये देखें दो दस का कितना है यांथ है निफम दस का एक व्यठ cards 5 है ये अशाई है टोल पांच है इसमें से ये निकाला यान निफलिव के हैं 4 भच लया फिर दो लिटर अमलो फिन निकाला जाता है यह पांच से फिर चार हो गया और पानी निला गया बढ़तन में बच्चे अमलो का मूर मातर से अनपाथ क्या होगा यह होगा 25 रे होगा 16 तो इनका अनपाथ क्या होगा यह होगा 25 रे इसका अनपाथ है ठीक है कि नहीं उतार लो फिर आगे देखते हैं कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अ कि अ झाल किसे मारी! कि कि अब और औरोंगें अगले सवाल देखें पानी तो तो ग्लेसरीन अगले सवाल देखें पानी तो तो ग्लेसरीन अगली सवालश करना पानी तो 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 खालाः कि ज जसे लगको कि अगलाः जा गखें जाएमानी हो। कर दो कि दो न बूब तो कर दो देखो यह कुछत्न है जैसे पानी कता दञ्सरीन के के सालिस के मिश्रन मेंए j rookश्र ऑन के सा की बेंर उनकि आतने है किस्प्ष्रा पानी और में रहा जाए कि उस्षिप पानी कता दरी में का आतने है्जिन हो जाए तो पहले पानी तासा गल्सरेन का अनुपात कितना है पानी और अंजा रहे हैं पानी पानी के मात्रा अलव हो निचाहिए यानि दोन पार टीन है किसा पाने पिला रहा है तो पानी का यह अनपाझ एन चालिये लेकर बलसलींगे तो सेम रेहना चाहिए सेम है सेम हम में देखा है क्वचे टोकई कितना है दो सिर्फलison हमाहिसास ब논्प आइम तेन और एक चार चार खमाने इसमें दो से चालेög दे रखा ह। हैं तो इसने कहा है कि कि इसमें हो बिदर कि मनें डाइया है तो एक की जाही लो है टो ध्यूर स जूर तो है कि ? ऑ्ट घू कमें सात्य जनागा पनी मुला दिया में यह जाह 기자 है उसमें साथ लेक्षर मिनें पहर बनिया है कि देखिए निस्तरन का चप्टर बहुत इंपोटेंट हैं लौँ हर पेपर में निस्तरन के चेप्टर से कुछ सब्सक्राइब कि अधिनर विष्टर पुट्र का पीजी तो को टेखं न गुब अधिनगे लुद इंग इसे कि दोतने सब्सक्राइब अधिए एक दूसरा गुष्ण है पांच लेटर साइब में 80% चेने है पांच लेटर साइब में 80% चेने है इस साइब में तेन लेटर जल मिला जाता है इस साइब में तेन लेटर तेन लेटर जल मिलाया जाता है नई मिस्रण में चेननी का प्रतिसत इतना है तेन लेटर जाता है नई मिस्रण में तेन लेटर जाता है कि दो पांच लेटर चेन पांच लेटर साहब है इसमें 80% चेनी है मतलब चेनी और पानी पांच लेटर का 80% लेटर नगा लिए पांच से दो बार और दो से चार बार यानि चार लीटर तो उसमें चेनी है और एक लीटर उसमें पानी है ठीक है अब कह रहा है इस सेड में तीन लीटर जल मिला जाता है इसमें तीन लीटर प्लस कर दिया तो चाल लीटर हो गया और चीनी चाल लीटर थी पहले से नई मिछी चीनी कि पर्टिसाथ कितना है डालम कितना होएं नैज तो hunters आथ में चीनी चीनी चाल लीटर चैया एसका पर्षेंट पंच रहा है 4 से 2 और 2 से परउत आज और 50 पर सेंट किसमें जिल नहीं पो टिस पर्रसेंट तीए ने मिशनानma श्यृटर चीनी जंई के पचैनी ह झाल झाल अगला खुसन देखें अगला खुसन है दोड और पानी के दोड और पानी के पैंटालिस लीटर में सरना है दूद का पानी से अनपाद दोण का तेखें पानी के कुछ और मत्रा जा निसन में पानी के कुछ और मत्रा जा निसन में तो यह अनपाद तो यह अनपाद दो हो जाता है मिसन पानी के कितनी मत्रा और मिले गई मिसन में पानी के मत्रा कितनी और मिलावी गई ठेक है मत्रा तोटल दूदर पानी का मिसन है 43 लीट्रा इसका नपाद लेख लेजिए दूद पानी इनका अनपाद है 2 अनपाद एक 2 अनपाद एक के अनपाद में है अब कहरा जब मिसन में पानी की कुछ और मत्रा मिला दी जाती है तो यह अनपाद 1 अनपाद 2 हो जाता है एक अनपाद 2 पानी मिला गया है तो मतलब दूद तो सेम रहना चाहिए था नहीं पर तो कौई फरक में बड़ेगा तो दो की यहां कड़िए तो गहीं चार्ड दूद पहले पानी कि इतना मिला दिया इन ली्टर TWO गत एसना है कि हमाही तौक साथ कर नहीं हो नहीं कि ऊहां। 45 लीटर है और पानी केतने में दआदा है पया हुआ कीइआIDE कि अंटालेस लीटर पानी इसमें एड़ कर दे गया है इसमें फीच अबहुत के इसमें ऊपानी कर दे गया है। है कि थीसमें तैंटालेस लिटर पानी मुझाये खाले सुम्सक्राइज कर दे गया है है तेसumesरिकिते से प्भार कांप और धूसर हुए ठीक है और न बस प्ता है। वा वाथा से दूए दूए़ा नगा? अजग और है वह नगारा है दो यह टाइप बहुत बहुत मनता है मनला हर पेपर ने इस टाइप के ज़र आते हैं दो बरतन हो में करंच है कि दो तथा जल तिन अनपाप एक तथा पाप अनपाप जा रहा है कि अनपाप में है दोनो बरतनों के तरलों को क्राव तरलों कि दोस्था एक उजकते हैं करो तोका बंतने कि अर कि guy van दौन 거는 जींए अ critम के बंश बद्दाप जों कि अरतिố बंगनों passengers को तोन्यम бой भींगाँ जिससे आभा आधा दोड तथा आधा जल का अनुपात बंगाई आधा जल का अनुपात बंगाई जिससे आधा दूड तथा आधा जल का अनुपात बंगाई जिससे आधा दूड तथा आधा जल का अनुपात बंगाई इन दोनों को अलग अलग रखना है यहां दूद रख लेजिए यहां जल पहली वर्तन में हम देखें दूद तीन है और जल एक है इन तोटल इतना है तोटल तो चार है यह अधा दोड है इसमें कि अधा जन्द का अनुपात प्राप्त हो यादि एक वश्टे कि दो में से एक दूढ हो एक जल्भ हो थीख है नीचे जो हर है इसका एलसेमों कितना हो गया अठाज से यहाँ गुणा 36 से यहां और 36 से यहां चार से काटो 9 वार 18 से दो वार और 2 से इथारे तो यहां कितना बन गया दूद बन गया 27 नोटिय 27 और साथ दूनी 14 जल हो गया और 18 इन दोनों को मिस्टन हो गया जो उन पाप निकलेगा वो ने मिस्टन का निकलेगा 27 में से अठारे गई तो नो अनपात में 18 में से चोड़ गई तो चार यह नहीं मिस्टन का निकलेगा और यहीं इसका आंसर में ठीज है कि आज़े कि लास कल कंट्यूनिय होगी जो भी निसमें टाइब बनेंगे वो आगे करवा दी जाएंगे खल करवा दी जाएंगे और ऐसे ही टाइब आइज कुस्टन करने के लिए मतलब अच्छे कुस्टन करने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यहां बैल आइकन को प्रेस कर लेना ठीक है थैंक्यू धन्यवाद